नीटिंग सीखो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकेन को दबाना ना भूले ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंचें तक ऑसे टेवलमेट को बिल में बना सकते कि जिसकें बोली का यूज और एक त्जात है करें आवाध इसमें बनाणा बहुत ही हो इस मोलेकलय में सबसे पहले हम इस पर निशान लगाएंगे 16 गें ऋ निशान लगाने के बाद एक धागा जो हाब आक निकालेंगे यहां निकला से इप篇द हो भी हम इस साइड से एक धागा और निकालेंगे यह देखिये इस धागे को लेंगे और हलका सा इस धागे को हम खीज देंगे यह देखे इतना अब उन लेंगे डबल करेंगे उसको डबल करने के बाद इसको इस तरीके से ऐसे नॉट लगा देंगे एक नॉट हमने इसमें लगानी है का नौट को टाइट कर देंगे अब धागा हमने इस साइड का निकाला तो सेम इसी साइड का हमने जो है यह वाला धागा लेना है यह देखिए यह वला धागा और इस धागे को अब हम खीच देंगे यहाँ से जैसे हम इस धागे को खीचेंगे तो यह देखिए हमारी उन जो है इसके साथ में इस तरीके से आ जाएगे यह देखिए यह देखिए फिर हम रिपीट करेंगे ऐसे ही इसके साथ वला धागा लेंगे यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह दागा लेंगे और इसको हम हलका सा निकाल देंगे ऐसे ही हम डबल उन लेंगे और इसको यह देखिए ऐसे करेंगे और यहाँ पर हम नॉट लगा दे कि यह देखिए अब हमने इस साइड का धागा निकाला था तो सेम इसी साइड का ही यह देखिए इस साइड का यहां से हमने धागा निकालना यह वाला और इस धागे को हम ऐसे ही रिपीट करेंगे जैसे हमने पहले खीचा था था धागे को कि देखिए यह देखिए धागा हमारा यह साइड बे आ गया है और अब हम इसको पकड़ कर और सीधा कर देंगे देखिए बहुत इजी है इसको करना यह करने के बाद फिर हम रिपीट करेंगे ऐसा ही हम एक इंच तक जो है हम इसको बनाएंगे ये देखे एक इंच तक हम इसको ऐसे ही repeat करेंगे और पूरा करेंगे इसको ये देखे घंट ये हमारा complete हो गया है अब फिर same ऐसे ही करना है यहां से दो इंच लेंगे या फिर डेड़ी इंच आप ले सकते हैं तो यहां से हम डेड़ी इंच लेंगे और इसी तरीके से हम यहां से एक धागा यहां से निकालेंगे पहले आप एक धागा निकालें ताकि यह जो है लूज हो जाया तब हम धागा उनका डालें तो यह असानी से आ जाए इसमें यहां पर यह ग्यैप हो जाएगा ग्याप होने के बाद अब यह जो हम दूसरी उन डालेंगे तो यह असानी से आ जाएगी तो यह देखिए इसको हम यहां से धागे को खीचेंगे एक हमने डबल धागा कर लिया है और इसको ऐसे ही करेंगे यह कम्प्लीट हो गया है की साइट कि धागे आप इस तरीके सी याद इसको इक्वल करने के बाद जिग जग मशीन ये वह आप इस पर लगा दे तो ये धागे जिए निकलेंगे नहीं यह फिर आप इसपर बॉरडर लगा सकते हैं तो मैं इसपर बॉर्डर लगाने वाली हूँ इसको मैं यहां से कट क कर लेंगे और इस के स्ट्रिप कर लेंगे चोटी बड़ी जो भी आप साइज रखना चाहते हैं वह आप इसे में रख सकते हैं यह हमारा राइट साइड है टो रॉंघ साइड हमारा यहान 안ग साइड से हम लगाना अपर जार करेंगे यहाँ एसे रखेंगे इसको और यहां प the next stitch पर ऐसे रखेंगे ऐसे करते हो इस बॉर्डर हम पूरा कम्पलीट कर लेंगे को कि देखिए गॉडर को हमारा कम्पलीट हो गया है साइड में हम लटकन लगाएंगे लटकन लगाने के लिए यह यह देखिए इस तरीके से आप इसको फोल्ड करेंगे इसको निकाल देंगे और यहां से हम इसको फिर से रैप करेंगे इसको ऐसे करेंगे धागे को खीज देंगे एक बार फिर से करेंगे ऐसे ही यह देखिया अब एक निडल लेंगे निडल में धागा डाल कर इसको हम इसको हम पहले बीच में कर देंगे यह देखिये कॉर्णर पे इसे लगाएंगे इसके बीच में से यहां पर नीडल मैंने नहीं लिए ऐसे लेंगे धागे को घुमाएंगे इसके बीच में से लेंगे यह देखिया ऐसे और इन सभी को लेते हुए फिर वापिस इसमें एक दो बार इसको ऐसे ही करकर इसे हम पक्का कर लेंगे इसे टाइट कर देंगे और इसे यहां से हम कट कर देंगे इसे बीच में से कट कर लेंगे अब आप इसमें इसको छोटा बड़ा भी आप इसमें कर सकते हैं ऐसे यह देखिये मैंने यह दो तीन कलर में बनाया है ऐसे ही पूरा करेंगे दोनों साइड में लगा कर इसे हम इस दोन में खमारा बनाया है